जी हाँ नमस्कार दोस्तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे अक्टूबर दो हचार चोईस के सरकारी नोक्री की फोर्म के बारे में अगर आप भी सरकारी नोक्री के तैयारी कर रहे हो और अगर आप कम समय में नोक्री पाना चाहते हो सीधी भरती यहाँ पर निकली हुई है डाइरेक्ट रेक्रूट्मेंट एक्जामिनेशन नहीं होगा इसके अलावा कई वेकेंसी ऐसी है जहाँ पर खाली एक सिंगल पेपर होगा सबसे पहले वीडियो में mostly यहाँ पर फोकस रखेंगे जिन एक्जाम का यहाँ पर जिन वेकेंसी का एक्जाम नहीं होगा यानकि एक तरीके से तीन महिने या चार महिने simple सा मान के चलिए December जनुरी तक आपका final selection हो जाएगा ऐसी vacancies के बारे में ही discussion करेंगे और पुरट complete यी वीडियो देखना यह सारी जो vacancies है सारी की सारी vacancies यहाँ पर government सरकारी वाली होने वाली है और साथ ही साथ यहाँ पर ध्यान रखना qualification में जिनकी सीधी भरती है वो vacancies यहाँ पर 10th pass और 12th pass रहेगी इससे ज्यादा नहीं रहेगी इसके अलावा जिनके examination होंगे वो graduation वाली होगी और कई 12th वाली होगी यह भी यहाँ पर ध्यान रखना vacancies के बारे में detail में चर्चा करेंगे जानेंगे यहाँ पर कैसे क्या आपको apply करना है last date क्या रहेगी साथ ही साथ यहाँ पर qualification में कैसे क्या आपको मतलब एक तरीके से form submit करना है कहां से करना है कहां पर कम cut off चाहती है सब कुछ detail discussion करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर बाफ़स से बात कर लेते WCD की महिला आयम बाल विकास विभाग की तरफ से महिला supervisor आसा सयोगनी और कारेकरता वाली vacancy के बारे में 20,531 पदों पर यह जो vacancy है उसकी last date अभी भी गई नहीं है अगर आप में से किसी ने आविदन नहीं किया है रह गया है तो फिर से में आपे यह वीडियो डाल रहा हूँ आपको रिमाइन करवाने के लिए कि अभी तक यहाँ पर इसकी last date नहीं कई है अब यहाँ पर याद से एक तरीके से इसको form को apply कर दे अगर आपके आसपास कोई भी महीला supervisor के लिए आविदन करना चाहती है या फिर सहयोगिनी या कारिकरता के लिए आविदन करना चाहती है तो उनके लिए bumper vacancy है एक तरीके से 8000 के करीब यह महीला supervisor वहीं सहयोगिनी के 5000 और 7000 कारिकरता की post पदों पर यह vacancy सीधी भरती निकली हुई है बहुत अच्छा मोका है 2024 के end तक नोकरी लगने का यहाँ पर सभी महीलाओ के लिए यह vacancy है अगर बात की जाए supervisor पद के लिए तो मैं वर्से भी पहली बार यह वीडियो नहीं बना रहा हूँ पिछली बार मैंने जब यह वीडियो बनाया था उस टाइम यहाँ पर इसकी जो salary थी वो 30-32 अजार के आसपास vacancy की salary थी लेकिन अभी वर्तमान में इसको 2-3,000 इसकी scale को बढ़ा दिया गया है 35,000 यह आप मान के चलिए जो मैंने यह आप लिखा है 35,000 यह confirm है आपको 35,000 starting salary मिलेगी और यह salary जो मिलेगी यह salary आपकी probation complete करने के बाद में मिलेगी ध्यान रखना इसके अलावा सयोगिनी की लिए जो कारे करता की भी salary आपके area के हिसाब से vary करती है कहां पे आपकी posting हो रही है साथ ही साथ इस vacancy में मैं आपको बता दू यहां पे जो पात्रत रखी गई है qualification 12th class पास आपकी होनी चीए इसके लावा 8th class पास सयोगिनी के लिए और कारे करता के लिए 10th class पास होनी चीए ध्यान यह note मैं आपको पढ़के सुना जेता हूं यहां पे यह detail जानना आपके जरूरी है केवल महिला supervisor पदो हे तु परिक्षा को आईजन किया जाएगा अन्य पदो पर 10th में प्राफ तंकों के आधार पर मेट सूट चीप बनाएगी जाएगी और अंतिम चैन किया जाएगा किस प्राफ तंकों के आधार पर और आट्व में प्राफ तंकों के आधार पर यह आप ध्यान रखना इसके अलावा यहां पर महिला supervisor पद के लिए जो qualification करने के लिए आपका paper होगा उसका पाठे करम दिया गया है प्रसनों की संख्या 50 question 25 question 25 question यह आपके current affair reasoning इसके अलावा यहां पर computer साक्षरता की बारे में जो भी ग्यान आपको है उसके आधार पर यहां पर नीचे syllabus दे रखा है यह आप पढ़ लिए इसके अलावा यहां पर dates की अगर बात की जाए मैंने पहले पर आपको date clear की थी यहां पर देख सकते हो जैसा की screen पर आपको दिख रहा है 15 से लेके 16 11.2024 तक आप यहां पर इसके लिए online आविदन कर सकते हो तो यह थी यहां पर इसकी details नीचे description box में लिंक दे दूँगा वहां पर भी जाके आप इसके बारे में चेक कर सकते हो अभी एक और vacancy की बात कर लेते हैं उससे पहले आप सभी से request है हमारे चैनल को आप जरूर subscribe कर ल यहां पर यह 24 और 25 के लिए है 24 और 25 के लिए यहां पर सभी state में कितनी vacancies निकलने वाली है और इसके लावा किन-किन states में vacancies निकल चुकी है उसके बारे में detail में चर्चा करेंगे UP में 23,753 vacancies 2,024 और 25 में available होगी जो कि कई vacancies यहां पर इनमें निकल चुकी है कई vacancies निकलने वाली है और remaining जो vacancies है वो भी निकल चुकी है उसके अभी में आपको proof दूँगा आप वीडियो को पूरा detail में देखिए इसके लावाब आप जिस भी state से बिलों करते हो आप यहां पर पूरी list देख लिए 2024 और 2025 में इतनी vacancies यहां पर ICDS की तरफ से निकलने वाली है और कुछ एक vacancies फुल्फिल हो चुकी है इसका proof भी में आपको दूँगा यहां पर पूरी list देख लिए सबसे पहले आप जिस भी state से बिलों करते हो और यहां पर basic basic चीजे में बता देता हूँ यहां पर इसमें कारे करता के लिए पांचवी class पास और आनिवारी है helper के लिए 10th class प्रिवेक्षक के लिए 12th class और वहीं graduation कर रहा है तो सभी post के लिए eligible है अब यह सब सारी सी जह आप सभी को पता होगा सबसे पहले मैं आपको PDF शेयर कर देता हूँ एक तो दोस्तों जैसे कि आपको यहां पर स्क्रीन पर दिख रहा है सबसे पहले UP वाली ही बात कर रहा हूँ मैं यहां पर UP की ही मैं प्रूफ दूँगा आप यहां पर पूरी state wise list देख रहे हो sorry यहां पर district wise UP में जितने भी district पढ़ते हैं उनकी सारी list देख रहे हो यहां पर कुछ है एक back date की आपको दिखेगी last date जो की vacancy के examination हो चुके है selected reason में अभी जो नया वाला reason है जैसे कि आपको screen पर दिख रहा होगा देवरिया इसके लाबा यह 10-15 तरह के district है वहां पर सबसे पहले में open कर लेता हूँ इसकी pdf जो starting में आपको देवरिया दिख रह जैसे भी हो click करके देख लेना सुपसे पहले उपर वाला open कर लेते हैं यहां पर आपको दिख रहा है इस district में जितने भी गाहों आते हैं उनके list दे रखिये और उसके सामने vacancies उस गाहों में कितनी है वो भी बता रखिये तो यहां पर इतना deep जाके मैंने आपको proof दे दिया है यह सारी vacancies जो यूपी में 23,000 निकली हुई है वो सभी state में जितनी मैंने बता रखिये उतनी निकल नी है कुछ एक निकल चुकी है कुछ एक निकल रही है यह जैसे कि आपको मैंने भी PDF शेयर करा है 9.11.2024 इस selected reason की last date है अगर आप यहां पर इस selected reason में आते हो तो apply कर सकते हो vacancy का नीचे link भी दे दूँगा वहाँ पर जाके आप download करके भी इसके बारे में संपूर्ण जानकर ले सकते हो दोस्तो अगली vacancy इंडिया post payment bank bank की recruitment है जो कि executive post के लिए होने वाली है यह भरती और यह परती के लिए eligible candidate खाली dark सेवक है यानि कि जो dark विभाग में dark सेवक के पर दो साल से कारी रथ है वही लोग यहाँ पर इस vacancy के लिए आवेदन कर सकते है यह आप ध्यान रखना online registration आपके जो start होने वाले 11-10 से लेके 31-10-2024 यह इसकी last date है 31-10-2024 इस timeline के बीच में अगर आप यह वीडियो देख रहे है तो ही आप पूरा देखे क्योंकि यह इसक Department of Grameen Darksever from Department of Posts to IPBB in as a Executive यान कि एक तरीके से इनका कहने का मतलब यह है जो Indian Post Payment Bank है एक तरीके से यह डाक भी भाग का ही एक अंग मान सकते हो इसको आप तो Indian Post Payment Bank में सीधी भरती निकले गुई है और इस भरती के लिए यहाँ पर Grameen Darksever जो लगे हुए है वो लोग apply कर सकत Executive की Post के लिए यह इसका कहने का मतलब है साथ ही साथ यहाँ पर नीचे में स्क्रोल करके आपको उता जाता हूँ यहाँ पर Executive की Post यहाँ पर लिखी हुई है 344 वेकेंसी अवेलेबल है और यह वेकेंसी यहाँ पर नीचे आपको स्क्रोल करके पूरी district wise जो area wise या state wise आपका लि Minimum 2 साल का Experience यानि की GDS के हिसाब से Age या GDS लिखावा यानि की Gramine Dark से वग जो लोग 2 साल का Period निकाल चुके है उन लोगों के लिए Vacancy है, Graduation होनी चीए 20 से 35 साल की Age होनी चीए इसके अलावा कुछ नहीं होना चीए बस यही से सेम सब कुछ रहेगा 30,000 की Vacancy है, यह तरीके से 30,000 रुपे परमन्त आपकी मिलेगी, आपको Starting महिने की जो Gramine Dark से वो कभी 14,000 या 10,000-12,000 के आसपास मिल रहे होंगे, Rural Urban के एसाब से उनका बहुत अच्छा मोका है उनके लिए, सही बता रहा हूँ, यहाँ पे अगर आप यह Apply करते हो, कोई इसमे अगर आपको यहाँ पे, क्योंकि यह जो Vacancy में बता रहा हूँ, यह Vacancy पिछली बार में निकली थी, उसका क्या Cut Off रहा था, कैसे आपका Selection हुआ था, क्या Process रहता है, वो सब कुछ आप समझ लेना, तो इस चैनल पे आप जुरूर सबस्क्राइब करके बने रहना